हाँ, तो पशु परिचर के लिए जो Maths अपन ने स्टार्ट कर दी थी, ये अपना Part-03, और आप सबका बहुत अच्छा रेस्पॉन्स, आप सभी कह भी रहे हो कि ठीक है एक एक वीडियो, क्योंकि Maths है, मैं आपको सिखा के रहूँगा, बस मैं जैसा कहूँ करते जाइए। अपन इसके बाद में सारे सब्जेक्ट शुरू कर देंगे धीरे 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 ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत ईजी है, छोटा सा सिलेबस है, लेकिन आपको मेरी बात मानते हुए चलना है, फिर मैं लाइव टेस्ट भी लूँगा आपका। Maths को मजबूत करने का सबसे बेस्ट जरिया है कि एक क्लास रोज की Maths की लेनी है। जीके मैं शुरू करने वाला हूँ आपका, जल्दी चिंता नहीं करें, बाकी जो अदर कोर्स है वो सब शुरू कर देंगे। और कल अपने रेक्टेंगल आयत कंप्लीट कर लिया था, आज सेशन अपन रखेंगे स्क्वायर का वर्ग का। ये जो 40 मिनट के करीब क्लास होती है, इसका एंजॉय करें आप। इसके बाद में अपन लेने वाले हैं एक क्लास और शायद इसकी, तब जाके मामला बैठेगा। तो पहले पूरी बात को समझो। जो वर्ग है, जो स्क्वायर है, पहले से कुछ फॉर्मूले अपन लिख लेते हैं जो आपके लिए काम आएंगे। इनको आप साइड में लिख लिया करो। वैसे आपने स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि आपको उस पेज में लिखना है। स्क्वायर जो वर्ग होता है, इसके कुछ सिलेक्टेड फॉर्मूले हैं। एक तो वर्ग का क्षेत्रफल, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, यानी वर्ग का एरिया क्या होता है। तो एरिया का फॉर्मूला हो जाएगा भुजा स्क्वायर, भुजा इंटू भुजा बोल सकते हो, या भुजा स्क्वायर का मतलब है साइड स्क्वायर। इंग्लिश मीडियम वाले क्या लिख लेंगे, साइड स्क्वायर हो गया। दूसरा फॉर्मूला होता है इसका परिमाप। वर्ग का क्या होता है, परिमाप। परिमाप का मतलब Perimeter. Perimeter जो होता है, पैरामीटर, वो हो जाएगा four into side, four into side यानी चार गुणा भुजा, चार गुणा भुजा इसका फॉर्मूला हो जाएगा परिमाप का, ठीक है। और एक होता है वर्ग की, मैं कुछ बात ही बता देता हूं आपको। जैसे ये वर्ग है, इसको बातें बहुत जरूरी समझना इस वर्ग की। वर्ग की पहली बात, चारों भुजाएं बराबर होती है, समान होती है। प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, जैसा आयत होता है। आयत के प्रत्येक कोण मतलब रेक्टेंगल के प्रत्येक कोण भी 90 डिग्री का होता है, ईच एंगल आना है 90 डिग्री। वैसे इसका ही प्रत्येक कोण जो 90 डिग्री का होता है, प्लस इसके जो डायगोनल खींचे जाते हैं विकर्ण, ये विकर्ण भी आपस में बराबर होते हैं। इस बात का ध्यान रखना, मैं कहना ये चाह रहा हूं ए बी सी डी, बहुत कुछ सिखाऊंगा ध्यान से। पहली बात तो ये कि चारों भुजाएं बराबर, जितनी ए बी है उतनी बी सी है, उतनी सी डी है, उतनी डी ए है। एक बात तो ये। दूसरी बात, जो विकर्ण दोनों डायगोनल ए सी और बी डी, ये भी आपस में दोनों बराबर होते हैं, ए सी एंड बी डी। तीसरी बात, इसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, ठीक है। चौथी बात, जो विकर्ण आपस में इंटरसेक्ट करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं, वो भी 90 ही बनाते हैं, ये भी 90 डिग्री ही बनाते हैं। ये बड़ी गजब की बात है। यानी जो विकर्ण होते हैं, विकर्ण का मतलब डायगोनल, ये भी आपको समझना, डायगोनल भी सेंटर पर यानी बीच में अपने 90 डिग्री का ही कोण या एंगल बनाते हैं। ये चीज अपन को जानी है, जैसे अपन रेक्टेंगल में आयत में भी सारी बातें जानी थी, वैसे ही इसमें भी जानी है। तो दो तो फॉर्मूले आपके वो हो गए। तीसरा फॉर्मूला हो गया विकर्ण का, यानी वर्ग का विकर्ण।
वर्ग का जो डायगोनल होता है, वर्ग का डायगोनल, इसका फॉर्मूला देखो बड़ा इजी है। डायगोनल का मतलब ये, भाई ये डायगोनल हो गया, सपोज ऐसा अपन मान लेते हैं, ये लो, ये एक वर्ग का त्रिभुज बन गया, त्रिभुज बन गया, 90 डिग्री का कोण है, तो सीधी सी बात है इसमें भी पाइथागोरस लगेगा। ये कर्ण ही इसका विकर्ण होता है, डायगोनल होता है। इधर भी देख लो, ये वाला डायगोनल हो जाएगा, इसमें क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। तो इसका जो कर्ण होता है, मतलब जैसा आयत में होता था, रेक्टेंगल में होता था, वो इसमें है। तो इसके डायगोनल का फॉर्मूला हो गया वापस वही कर्ण, कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस का फॉर्मूला ये स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर, यानी कि इसको सपोज मान लेते हैं, माना कि भुजा ए है, इसकी भुजा ए है, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर है। आयत में तो अपन दोनों इसको अलग लेते थे, इसको अलग लेते थे, ए बी का square plus B C square लिखा था अपन ने, क्यों? क्योंकि दोनों साइड अलग अलग होती है। या L square plus B square लिखते, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, उसमें तो ये था, लेकिन इसकी तो हर भुजा बराबर है ना, इसलिए इसका फॉर्मूला क्या बना, इसका फॉर्मूला बना, पूरी बात को ध्यान से समझना, बहुत गजब का याद करना है लेकिन समझते हुए करना है, कि डायगोनल जो कि ए सी इस डायग्राम के अकॉर्डिंग, इसका फॉर्मूला हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर, ठीक है। और ये है ए सी, तो ए सी का स्क्वायर बराबर ये फॉर्मूला बना। लेकिन आपको पता है जब ए सी निकालना है तो आप इसके ऊपर लगा देते हो रूट, लगा देते हो ना, बिल्कुल। तो ये क्या बन गया, ए स्क्वायर और ए स्क्वायर क्या बन गया, टू ए स्क्वायर, और ऊपर लग गया रूट। अब आपको पता है कि रूट टू ए स्क्वायर हो गया, लेकिन टू पे तो चलो रूट लगा रह गया, लेकिन ए स्क्वायर का तो अकेला ए बन गया ना, उसका रूट तो हट गया, दो का जोड़ा था वो, तो मतलब डायगोनल सीधा याद करना है रूट टू ए, वो तो मैंने आपको ऐसे खोल के समझाया है, ठीक है। तो ध्यान रखें जो आपका वर्ग है उस वर्ग के विकर्ण का डायगोनल का फॉर्मूला रूट टू ए होता है, समझ में आ गई, ध्यान रखें इस चीज का। तो स्क्वायर के एक फॉर्मूला, दो फॉर्मूला, तीनों फॉर्मूले अपने पढ़ लिए और इसके बारे में बेसिक नॉलेज भी अपन कर लिया है। ये सारी बातें किसी भी टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले लिखा करो, ये बेसिक चीजें भी अगर मजबूत हो गई तो पशु परिचर तो यूं निकाल लोगे, यूं Maths में नंबर नहीं कटेगा तो आप हजारों की संख्या से आगे होंगे, हजारों की संख्या से, क्योंकि Maths को देख के भाग रहे हैं लोग, ये बड़ी समस्या है, ध्यान रखना। लेकिन आपको अगर आगे करना है, अपने आप को उनसे आगे जाना, तो भाई सीधी सी बात है, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ेंगे, बस वही मैं कहना चाह रहा हूं, ठीक है। अब आ जाओ अपने क्वेश्चन पे। उस वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करें, मतलब उस स्क्वायर का एरिया ज्ञात करें जिसके विकर्ण की लंबाई 6 मीटर है, कोई दिक्कत नहीं है। ये वर्ग है, ये स्क्वायर है, सपोज चारों भुजाएं बराबर है, ये इसका विकर्ण है 6, आपको विकर्ण की लंबाई दे रखी है सबसे, और फिर पूछा वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। पहली बात तो यह कि वर्ग की जब तक भुजा नहीं आएगी, क्योंकि भुजा स्क्वायर इसका फॉर्मूला होता है, तो फिर एरिया कैसे निकलेगा, ठीक है। और अपन ध्यान रखना, हर जगह जब भी मैं भुजा की बात करूंगा तो मैं इस भुजा स्क्वायर को शॉर्ट में ए स्क्वायर बोल दूं, क्योंकि अपन भुजा को ए मानते हैं, है ना, ए स्क्वायर अपन लगाएंगे। तो हमें कुल मिला के ए चाहिए, मतलब हमारे पास में ये गिवन है रूट टू ए बराबर छह दिया हुआ है। भाई हमें पता है कि विकर्ण की लंबाई छह दे रखी है और विकर्ण की लंबाई का फॉर्मूला रूट टू ए होता है, तो रूट टू ए ही तो छह है, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए का मतलब भुजा, ए का मतलब साइड है, ध्यान रखें ए जहां भी लिखूंगा उसका मतलब भुजा होगा, सही, ठीक है ना, ओके। तो अपॉन रूट टू, ये लो साहब ए की वैल्यू आ गई। इसको मैं चाहूं तो काट भी सकता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि छह के अंदर दो गुना तीन है, नीचे रूट टू है, इससे ही कट जाएगा, क्योंकि आपको पता है टू के अंदर root two into root two छुपा हुआ है। लेकिन उतना नहीं करेंगे, इतना माथा फोड़ी मत करो, क्योंकि आप में खूब सारे बच्चे ऐसे भी जो मैथ्स में बिल्कुल मामला सेट है उनका, इसलिए मैं डीप नहीं जा रहा हूं, आराम से समझाऊंगा दूसरे तरीके से, जिससे बिना मैथ्स वाले स्टूडेंट भी कर सके। तो ए की वैल्यू छह पॉइंट रूट टू है, भुजा आ गई। अब लगा दो वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला भुजा स्क्वायर, क्योंकि वर्ग के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है भुजा स्क्वायर, ए स्क्वायर, ठीक है। तो इसका भी स्क्वायर खोल दो छत्तीस, और रूट टू का square root two into root two, only two, खुल गया स्क्वायर, इससे कट गया, तो आंसर क्या आ गया अट्ठारह, आपका आंसर आ गया अट्ठारह मीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया हमेशा वर्ग मीटर या मीटर स्क्वायर में बोला जाता है, तो जो भी आपका ऑप्शन में हो वो आपका आंसर हो जाएगा। अच्छा, कभी कभी ये भी होता है कि वो कह दे अट्ठारह मीटर, गलत है, अट्ठारह मीटर स्क्वायर वाले पे टिक करना। अरे आजकल बहुत डीप हो गया है मामला, यानी कि A option, B option, C option और डी ऑप्शन, यहां पर कह दिया अट्ठारह मीटर स्क्वायर, ठीक, इंग्लिश में मीटर स्क्वायर की बात है। इसको मीटर स्क्वायर बोलूं चाहे मैं इसको वर्ग मीटर भी बोल सकता हूं। देखो ऐसा भी लिखा आता है वर्ग मीटर, इंग्लिश में स्क्वायर मीटर, स्क्वायर मीटर। दूसरा ऑप्शन 18 मीटर, ठीक है। तीसरा ऑप्शन हो सकता है रूट अठारह मीटर, कुछ भी कह दे मतलब। चौथा ऑप्शन आपके कुछ ही मान लो, सही सिक्स अपॉन रूट टू मान लिया, ऐसा कुछ दे दिया। तो आप किस पर टिक करोगे? आप टिक करोगे ए पे, क्योंकि क्षेत्रफल हमेशा स्क्वायर मीटर में लिखा जाता है, ये इसकी यूनिट है। किसी का हम जब आयतन ज्ञात करते हैं, वॉल्यूम, जब अपन थ्री डी पढ़ेंगे तब वॉल्यूम जब होता है तो वो क्यूब में आता है। किसी का भी आयतन भुजा क्यूब यानी सेंटीमीटर क्यूब, मतलब ऊपर तीन लगती है पावर, ये ध्यान रखना। हालांकि वो भी अपन है नहीं अपने इस टॉपिक में, आगे पढ़ेंगे। तो ये समझ में आ गया, अट्ठारह आपका आंसर हो गया है। इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, किसी वर्ग के क्षेत्रफल तथा वर्ग के विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल। बहुत शानदार, मतलब मैं आपको इसको डायग्राम समझाता हूं। ये वर्ग है, पूरी बात को समझना, ये वर्ग है, मान लेते हैं चारों भुजाएं बराबर, इसके वर्ग है। इसने कहा किसी वर्ग का क्षेत्रफल, इतना सा रुक जाओ, मान लेते हैं क्योंकि दिया हुआ तो कुछ भी नहीं है, तो मान लेते हैं कि इसका जो एरिया है हमारे पास में आ गया भुजा स्क्वायर, ए स्क्वायर, मान लेते हैं भुजा ए है, ठीक। इसका क्षेत्रफल प्लस तथा वर्ग के विकर्ण, विकर्ण का मतलब यह विकर्ण, ये डायगोनल, डायगोनल विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो डायगोनल से पहले विकर्ण तो क्या नाम, वर्ग तो बनाओ। सपोज ये इसका विकर्ण से बन गया, ये इसका एरिया, इसका एरिया, मतलब इसका क्षेत्रफल और प्लस इस डॉट डॉट वाले का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? अनुपात का मतलब बीच में रेशियो का साइन लगा, तो अनुपात का मतलब होता है रेशियो, क्या रेशियो क्या होगा, ठीक है। तो अब एक बड़ी चीज आई, हमें पता है लेकिन क्या कि किसी भी वर्ग का विकर्ण होता है रूट टू ए, ये रहा, किसी भी वर्ग का विकर्ण होता है रूट टू ए, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर ये रूट टू ए है तो अपन ये वाला भी तो पूरा वर्ग ही तो बना है, आयत नहीं है, तो मेरे ऐसे आयत जैसा दिख रहा होगा भाई, बाकी है तो वर्ग ही ना ये। उसने कहा कि वो भी वर्ग ही है, मतलब विकर्ण पर बनने वाला वर्ग। तो सीधी सी बात है, अगर ये रूट टू है तो सारी भुजाएं रूट टू है, रूट टू ए तो होगी, वो भी तो वर्ग ही है बिल्कुल। तो रूट टू ए का स्क्वायर, रूट टू ए भुजा हो गई, साइड हो गई, उसका स्क्वायर, ये होगी साहब दोनों की बातें समझ में आई क्या आपके? मतलब कि ये तो वर्ग का स्क्वायर, ये विकर्ण से बने वर्ग का स्क्वायर, मतलब उसका एरिया, ठीक है। यानी कि ये तो वर्ग का क्षेत्रफल जो येलो कलर में बिल्कुल सीधी सीधी लाइन थी, और ये है विकर्ण मतलब डायगोनल, विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल, उन दोनों का अनुपात। खोल लो इसको, इसका तो हो गया ए स्क्वायर अनुपात, इसको खोला तो root two into root two only two हो गया, और एक के ऊपर भी स्क्वायर लग गया क्योंकि ये जो दो है वो इसके साथ भी जाएगा, इसके साथ भी जाएगा, इसके साथ जाने तो से तो ओनली टू हो गया, और ए का बन गया ए स्क्वायर, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, यहाँ बचा पीछे वन, वन रेशियो टू आया। अब पूरी बात को समझना, आंसर तो वैसे आ चुका है, लेकिन आंसर पूछने का हिसाब किताब क्या है। उसने कहा कि वर्ग के क्षेत्रफल तथा वर्ग के विकर्ण पर बने, इसका मतलब लाइन वाइज पूछ रहा है, तो वन रेशियो टू आपका आंसर होगा। कभी कभी क्या करता है, घुमा देता है कि वर्ग के विकर्ण पर बने क्षेत्रफल वह वर्ग का क्षेत्रफल, तो फिर आंसर हो जाएगा टू रेशियो वन। इसको भी ध्यान रखना, कभी कभी ये पूछने का तरीका जरूर ध्यान रखना, ठीक है। तो विशेष तौर पे ध्यान रखना है।
कैसा लगा क्वेश्चन जरूर कमेंट करना, मजा आ गया होगा, बहुत शानदार क्वेश्चन है ये भी। ये भी वर्ग ही है, ध्यान रखें, आयत जैसा दिख रहा होगा लेकिन है वर्ग। ओके, एक वर्ग। अच्छा, अब यहां पर वृत्त की बात चल रही है, सर्कल की, तो थोड़ी सर्कल के बारे में अपन जान लेते हैं। साइड में कहीं पर आप लिख लो, वही स्टार्टिंग आपने पेज छोड़ रखे होंगे। ये एक वृत्त होता है, ये एक सर्कल होता है, ठीक है। इस सर्कल की ये त्रिज्या है, मतलब ये रेडियस जिसको अपन आर से दिखाते हैं, ये त्रिज्या हो गई। इसको मैं अगर पूरा खींच देता हूं तो ये इसका व्यास बन जाता है, डायमीटर बन जाता है। मतलब अगर मैं नाम करूं इसको ए, ओ के दूं, इसको ए के दूं, इसको बी के दूं, तो ध्यान रखें जो त्रिज्या है, मतलब जो रेडियस है, वो तो हो जाएगी आपकी ओ ए, और जो व्यास है, व्यास मतलब जो जिसको अपन डायमीटर बोलते हैं, वो हो जाएगा पूरी की पूरी ए बी। ये पूरा व्यास होता है, ये व्यास है, और यहां से लेके ये त्रिज्या है, चाहे इधर खींचो चाहे इधर, कहीं पर भी खींचो वो त्रिज्या ही होती है, ठीक है। दो बात तो नॉलेज के लिए ये पता चल गई। तीसरी बात, वृत्त जो होता है, सर्कल जो होता है, उसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला, ऊपर हेडिंग लगा देना भाई वृत्त, वृत्त का मतलब सर्कल। इसके क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है, मतलब जो इसका एरिया होता है, वो होता है पाई आर स्क्वायर. और पाई की जगह लगभग वैसे तो बाईस बटे सात रखना है, कभी कभी वो आपसे चाहे, जब तक ना कहे बाईस बटे सात ही रखना है। अगर वो कहे कि पाई की वैल्यू जो है, पाई की वैल्यू जो है वो थ्री पॉइंट वन फोर रखो, तो ये भी रख सकते हैं। वैसे बिन जब तक ना कहे अपन को यही रखना है, ठीक है, ओके। क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये हो गया। अब ध्यान रखना, इसमें क्या होता है कि वृत्त के अंदर नाम तो वही परिमाप ही होता है, लेकिन परिमाप को सर्किल में परिधि बोलते हैं। इंग्लिश में हो जाएगा सरकमफ्रेंस, ठीक है, सरकमफ्रेंस इंग्लिश में हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, जिसका फॉर्मूला होता है टू पाई और आर, टू पाई आर, ये भी ध्यान रखना, टू पाई आर फॉर्मूला हो जाता है। ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। टू पाई आर फॉर्मूला जान गए, पाई आर स्क्वायर फॉर्मूला जान गए, और कोई चीज आएगी तो बता दूंगा मैं आपको जैसे इस क्वेश्चन आएंगे ये चीजें। बाकी 360 डिग्री इसके टोटल कोणों का योग होता है, जो सर्कल पर केंद्र पर बनने वाले कोणों का योग जो होता है, थीटा जो होता है, वो कितना होता है, 360 डिग्री। ये अपन को सर्कल की कुछ बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अब वो कभी कभी कहता है कि वो आधा सर्कल है, मतलब अर्ध अर्ध सर्कल है, सेमी सर्कल है, वो इसका हाफ होता चला जाएगा, लेकिन वो मैं आगे बता दूंगा। ये फॉर्मूला, इसको बेसिक बातें आपको किसी भी सर्कल के बारे में जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब आ जाओ इधर इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन में क्या कहा हुआ है कि एक वर्ग है, बिल्कुल ये लो साहब वर्ग, मतलब ये एक स्क्वायर है, इस स्क्वायर के अंदर एक वृत्त है, ये लो एक अंदर एक वृत्त है, ठीक है, और एक बाहर भी वृत्त है, एक अंदर वृत्त है, वृत्त का मतलब सर्कल, और एक बाहर भी वृत्त है जो इनकी चारों भुजाओं का मतलब टच करते हुए निकल रहा है वर्ग को। ये ऐसे दो वृत्त है, एक अंदर एक बाहर है, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है कि अंतः मतलब इंटरनल और परि मतलब एक्सटर्नल, सरकम सर्कल है ये, सरकम बाहर, बाहर की तरफ है। तो दो सर्कल आपके बन गए हैं, दो वृत्त आपके हैं, उन दोनों के एरिया का अनुपात क्या होगा, दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। मतलब ये कह रहा है कि एक तो ये बाहर वाला, ये देखो ये जो बाहर दिख रहा है ये, और एक ही येलो कलर में छोटा सा अंदर है नहीं ये, इन दोनों के क्षेत्रफलों का अनुपात मतलब रेशियो, अनुपात पूछ रहा है आपसे। तो बेहद आसान है, आपको करना क्या है कि भाई हमें फॉर्मूला होता है कि फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये छोटे वाले के लिए यूज कर लेते हैं और ये बड़े वाले के लिए यूज कर लेते हैं, बड़े वाला मतलब व्हाइट कलर वाला, बाहर वाला, ये हमें निकालना है। पाई से पाई हमें पता है कट जाना है, पाई से पाई कट जाना है, लेकिन बात आती है रेडियस की, त्रिज्या की, क्योंकि आर कितना होगा, आर कितना होगा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन अब आर का तब पता चले क्योंकि वो तो किसी भी वर्ग के अंदर बना हुआ है, तो ये जब पता नहीं है कि भाई वर्ग की भुजा कितनी है, वर्ग की भुजा मान लेते हैं कि ए है, वर्ग जो है अंदर स्क्वायर जो है ना उसकी मान लेते हैं भुजा ए है, क्योंकि कुछ दिया हुआ नहीं है। बहुत गजब की चीज सिखा रहा हूं, ध्यान रखना। ये जो आप आज ये जो चीज सीखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मतलब ये जो चीज है ये, ये वृत्त की, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा, वर्ग की साइड, स्क्वायर की साइड है, हमें नहीं पता कितनी है, मान ली ए है। अगर बच्चे ये ए है तो एक बात बताओ, जो मैं डॉट डॉट कर रहा हूं, ये डॉट डॉट जो मैंने किया ये क्या है, ये उस सर्कल का, इस वृत्त का डायमीटर है, व्यास है। समझ में आ गई? इसका मतलब ये हुआ कि जो वर्ग की भुजा है, पूरी बात समझो, साइड ऑफ स्क्वायर, जो साइड ऑफ स्क्वायर है वो आपका वृत्त का व्यास है। ये बात समझ में आई आपके? यानी कि वो डायमीटर ऑफ सर्कल है, जो वर्ग की भुजा है वो आपके वृत्त का व्यास है। लेकिन हमें वृत्त का व्यास नहीं निकालना, हमें त्रिज्या निकालनी है। तो ध्यान रखना, एक बात और लिख लेना भले यहां पर कि जो त्रिज्या होती है, त्रिज्या यानी कि रेडियस, जो रेडियस है वो डायमीटर की आधी होती है, ठीक है ना, वो व्यास की आधी होती है, यानी हाफ ऑफ the diameter, वो हाफ होती है डायमीटर की, ठीक है ना, वेरी इजी। तो अब हमें यह पता चल गया कि हमने इसको तो ए माना है, इसका मतलब डायमीटर है वो ए है, तो आर कितना हो जाएगा, सर्कल का आर हो जाएगा ए पॉइंट टू, उसका आधा ही तो होगा। वेरी गुड। तो यहां पर चलो अंदर वाले सर्कल का तो पता चल गया कि ए अपॉन टू रख लो और ऊपर स्क्वायर है क्या, ये ले भाई स्क्वायर कर ले, अनुपात का चिन्ह। अब हम चले बाहर वाले की तरफ, बाहर वाला जो सर्कल है उसके पास उसकी रेडियस क्या होगी, तो भाई उसका रेडियस तो वही होगी जहां पर वो जिस जिस वर्ग को वहां पर जो टच कर रहा है। तो हमने देखा ये तो यहां टच कर रहा है, इसको देखो ये सर्कल की इस कोने को टच कर रहा है, तो जो वर्ग का विकर्ण होगा, जो वर्ग का विकर्ण होगा मतलब जो स्क्वायर का डायगोनल होगा वो इस बाहर वाले का डायमीटर होगा। समझ में आई? यानी कि पूरी बात लिखता हूं यहां पर, जो वर्ग का विकर्ण होगा, पूरी बात समझना, वो जो वो बाहर वाले वृत्त का व्यास होगा, वो बाहर वाले वृत्त का व्यास होगा। अपन अंदर वाले व्यास की नहीं बात नहीं कर रहे, अब अंदर बाहर वाले की बात कर रहे हैं। और हमें पता है कि वर्ग का विकर्ण होता है टू ए, रूट टू ए, तो वृत्त का व्यास हो गया रूट टू ए, दोनों बराबर है। लेकिन हमें इसकी चाहिए त्रिज्या, तो root two A upon two कर लो, बस ये हमारी त्रिज्या हो गई। आई बात समझ में? हाँ, मैं इसको काटना चाहूँ तो काट भी लूंगा। कैसे कि मुझे पता है कि इसमें भी रूट टू छुपा हुआ है, तो इसे इसकी में भी रूट टू छुपा हुआ मतलब है कि दो है ना, ये ये root two into root two से मिलके बना है। ये तो खैर कॉमन सेंस मैंने अलग से वीडियो बना रखा है इसी चैनल पर। तो फिर इससे एक कट जाएगा, पीछे ए अपॉन रूट टू बचा, वो खैर मैं आगे कर लूंगा, कोई बात नहीं है। अब समझो, इसका मतलब ये हुआ कि इस वाले की त्रिज्या है ना, ये इस ये बड़े वाला आर आ गया, ये बड़े वाला आर आ गया, बड़े वाले की त्रिज्या आ गई है, क्योंकि व्यास की आधी होती है त्रिज्या, बिल्कुल। तो root two A upon two का स्क्वायर, बस ये सोल्यूशन ही हमारा आंसर है। खोल लो इसको, तो ये बन गया ए का स्क्वायर और दो का स्क्वायर चार, अनुपात इनका भी स्क्वायर कर लो। पहले ये टू रूट इसके पास जाएगा तो रूट टू का स्क्वायर तो हो गया ओनली फॉर टू, और ए का स्क्वायर ए स्क्वायर हो गया, और नीचे वाले दो का स्क्वायर चार हो गया। इससे ये कट गया दो बार, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर खत्म, पीछे क्या बचा, ऊपर तो कुछ नहीं बचा, ऊपर तो वन अपॉन, इधर तो वन अपॉन फोर बचा, और इधर देख लो इधर वन अपॉन टू बचा, कोई गलती नहीं होनी चाहिए भाई, ठीक है ना। हाँ फोर था, फोर था, ठीक है, मामला सही सेट है। ये बच गया वन अपॉन फोर देखा वन अपॉन टू। अब कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ऐसे आपस में इनको भी काट सकते हो ऐसे एक दूसरे को भाई, जैसे ये होता है ना बराबर में, इसका मतलब ये तिरछा गुणा भी कर सकते हो, बात तो एक ही होती है इसकी, ये ध्यान रखना। मतलब इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं, कहने का मतलब ये दो ऊपर चल जाएगा, चार इधर आ जाएगा, टू रेशियो फोर हो गया मतलब ये। और इसको भी सिंपल कर सकते हो तो वन रेशियो टू फाइनल आपका आंसर आ जाएगा। कैसा लगा? शानदार क्वेश्चन है कि नहीं है? तो वन रेशियो टू का मतलब है एक अनुपात दो आपके आंसर आ गया।
इतना एक्सप्लेन कर दिया मैंने फुल्ली खोल के कि मजा आ गया होगा। मेरे हिसाब से डाउट रहेगा नहीं, फिर भी डाउट है तो कमेंट कर देना। जबरदस्त क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। वन रेशो टू, एक अनुपात दो इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला क्या है? अच्छा, अगले में तो वही परसेंटेज आ गया क्या? परसेंटेज चाहे किसी में भी आ जाओ, एक बहुत गजब की रामबाण ट्रिक बता रखी है आपको। कौन सी? A plus B plus A B बटा सौ, वो लगानी है बस जबरदस्त। किस जब भी किसी का एरिया पूछे ना, जिसमें चार भुजाएं जो भी हो, लंबाई चौड़ाई कुछ चार भुजाएं, मतलब कोई सी सर्कल में भी लग जाएगा, सब में लगा देना है। इसने कहा कि किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा में दस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो इसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। जबरदस्त क्वेश्चन है। आपको पता है कि हमें ना तो वर्ग बनाना ना कोई इसकी भुजाएं बनानी, ऐसा आता है तो सीधी ट्रिक अप्लाई करनी है। ट्रिक क्या है? वो है A plus B plus A B बटा सौ। बहुत गजब का क्वेश्चन है, बहुत न जाने कितनी आपका टाइम बचा लिया इसने, ऐसी गजब की ट्रिक है ये। एक को मत, अब आप ये सोचेंगे वर्ग है, वर्ग में तो लंबाई चौड़ाई नहीं होती भाई, लेंथ और ब्रेथ भी नहीं होती, जो कि रेक्टेंगल में चलो ए और बी वैल्यू अपन ए को अपन लंबाई मानते थे, बी को अपन चौड़ाई मानते थे, लेकिन इसमें तो सर ये होती नहीं। सर नहीं होती तो कोई बात नहीं, सेम टू सेम रख लो। इसमें चारों भुजाएं हैं तो दो, ऐसा मान लो कि लंबाई चौड़ाई सब बराबर है इसकी, ठीक है। तो ए की जगह भी दस, बी की जगह भी दस, प्लस ए की जगह भी दस, वापस बी की जगह भी दस, नीचे सौ। आपको पता है ये तो कट गया, क्योंकि दस गुना दस सौ, सौ बटा सौ एक आ गया, जीरो मत कर देना, एक आ गया। तो दस प्लस दस प्लस एक यानी कि इक्कीस परसेंट आपका आंसर होगा। गजब का क्वेश्चन, बताओ कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी? तो इक्कीस प्रतिशत परसेंट की, यानी इक्कीस परसेंट की आपकी वृद्धि हो जाएगी। जबरदस्त क्वेश्चन, वेरी गुड। कैसा लगा जरूर कमेंट करना। अब अगला क्वेश्चन एक बहुत गजब का और है कि किसी वर्गाकार खेत के चारों ओर, किसी वर्गाकार खेत के चारों ओर, इसका मतलब पहली बात तो एक वर्गाकार खेत बनाओ। ये लो भाई, वर्गाकार का मतलब स्क्वायर शेप में एक खेत है, ठीक बात है। इसके चारों ओर एक रास्ता बनाना है। चारों ओर ऐसा मान लेते हैं कि ये इसके चारों ओर एक रास्ता बना दिया, ठीक है। अब ध्यान रखना वो भी वर्ग ही होगा, क्योंकि चारों ओर बराबर लेंथ में दो मीटर चौड़ाई वाला, इधर भी दो, इधर भी दो, सब सब जगह दो दो ही है, क्योंकि वर्ग के वर्ग में तो वर्ग ही होता है, सब बराबर ही होता है ये, ठीक है, ओके, ये चीज है। अब उसने कहा कि दो मीटर चौड़ा रास्ता बना दिया, रास्ता बनाया। यदि रास्ते का क्षेत्रफल, सिर्फ रास्ते रास्ते का क्षेत्रफल दे रखा है, जो बीच का रास्ता नहीं, ये रास्ता इधर ये ये रास्ता ये, इसका क्षेत्रफल 72 वर्ग मीटर है, तो बताओ खेत का क्षेत्रफल क्या? ये बहुत गजब का क्वेश्चन है। खेत तो ये था, येलो कलर वाला खेत है, हमें खेत का क्षेत्रफल निकालना है, जबकि सिर्फ रास्ते का एरिया दे रखा है, ठीक है। अब हम क्या करें? इसने कहा कि वर्गा खेत से दो मिनट, यदि रास्ते का क्षेत्रफल का मतलब रास्ता पहली बात तो निकले कैसे, तो ये अपन को कंफर्म पता चल गया कि अगर मान लेता हूं, पूरी बात समझना, मान लेता हूं कि जो खेत है ना येलो कलर वाला, उसकी जो भुजा है, उसकी जो साइड है वो सपोज है ए, ए है, तो बताओ खेत का क्षेत्रफल कितना हो गया, ए स्क्वायर। भाई खेत का क्षेत्रफल कितना हो गया येलो कलर वाले का, ए स्क्वायर हुआ कि नहीं हुआ? ये खेत का क्षेत्रफल है, खेत का एरिया आ गया ए स्क्वायर इस बीच वाले का, क्योंकि भुजा स्क्वायर फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब बात आती है बाहर वाले की, व्हाइट कलर वाले की, उसका एरिया क्या होगा? तो सीधी सी बात है भाई, यहां से लेके यहां तक ए है, इधर दो जुड़ गया, इधर दो जुड़ गया, या फिर ऐसा मान लो कि यहां से लेके यहां तक ए है, इधर दो जुड़ गया, इधर दो जुड़ गया, तो मतलब बाहर वाले की जो भुजा बन गई वो बन गई ए प्लस दो प्लस दो, दो ऊपर दो नीचे, यानी कि बाहर वाले की भुजा बन गई ए प्लस चार। ये बाहर वाले की भुजा बन गई, जैसा हमारे यहां पर साइड ए थी छोटे वाले की, इस बाहर वाले की बन गई ए। तो इसका एरिया क्या हो गया, क्षेत्रफल क्या हो गया इसका, इसका हो गया भुजा का स्क्वायर, ये ले भुजा का स्क्वायर, भाई जो भुजा है उसी का तो स्क्वायर होगा। ठीक है, अब हम ये क्यों कर रहे हैं, ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैं खेत चाहिए बीच वाला येलो कलर वाला, ये कौन है, ये पूरा बाहर तक का। अगर इस पूरे बाहर में से, पूरी बात समझना, ए प्लस फोर का स्क्वायर है ना, ये पूरे बाहर का है, इसमें से इसमें से अगर अगर इस बीच वाले को येलो को माइनस कर दूं तो बताओ क्या आया, रास्ता आया कि नहीं आया? बिल्कुल रास्ता आ गया। पूरे बड़े वाले येलो में से, सॉरी व्हाइट में से येलो हटा दूं, बिल्कुल पूरे व्हाइट वाले में से येलो हटा दिया तो रास्ता आ गया, आ गया बिल्कुल। अब समझते हुए चलना, इसको खोल लो, A square plus B square plus two A B, ये ए प्लस बी का स्क्वायर होता है, आप जानते ही हो, बाहर ए स्क्वायर का स्क्वायर, और रास्ता हमें दे रखा है बेहतर, ठीक, ये ले भाई बेहतर, रास्ता की जगह बेहतर रख दिया। अब देखो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, प्लस माइनस कट जाता है, चार का स्क्वायर सोलह हो गया, और ये आपके चार दूनी आठ, ये आठ ए हो गया बराबर बहत्तर। अब सीधी सी बात है, इस बहत्तर में सोलह माइनस को दो इधर लाके, है ना, सिक्सटीन माइनस हो गया, तो ए आठ ए कितना आ गया छप्पन, यानी कि ए की वैल्यू सात आ गई। भाई आठ का भाग छप्पन में चला गया, आठ सात छप्पन, तो ए की वैल्यू सात आ गई। बस यही निकालना था। ये ए जो ए हमने माना किसको था, हमने ए माना था खेत की भुजा, खेत की भुजा ए मानी तो खेत की भुजा आ गई सात, सात आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। खेत का क्षेत्रफल पूछा था तो सात का स्क्वायर कर देंगे, यानी 49 मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर आपका आंसर है। जबरदस्त क्वेश्चन है, पूरा खोल के बता दिया है, एक एक चीज बताई गई है, मजा आ जाएगा। अब भी नहीं सीख पाए ना तो सीख नहीं पाओगे, ये मेरी दावा है, मान लेना आप। अगर इतना खोलने के बावजूद बिल्कुल बच्चों की तरह पढ़ा रहे हैं, मैं चाहता तो सीधा फोर्टी नाइन लिख सकता था, इतना ईजी है, ओपन लाइव टेस्ट में करेंगे। लेकिन अभी मैं चाहता हूं एक बार आप जीरो से सीखें, मौका है सीखने का, ठीक है ना। बहुत तगड़ा क्वेश्चन है। अगला लेते हैं, चौदह सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग, एक वर्ग दिया हुआ है, स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक, ये लो साहब स्क्वायर, इसकी हर साइड फोर्टीन है, क्योंकि वर्ग की प्रत्येक भुजा, हालांकि आपको अभी मैं समझा रहा हूं, बाकी इतना सब एग्जाम में करना नहीं, शॉर्ट में करना है। फोर्टीन सेमी भुजा वाले वर्ग के अंतर्गत इसमें खींचे जाने वाले अधिकतम त्रिज्या के वृत्त, मतलब इसके अंदर आपको एक वृत्त खींचना है। वृत्त का मतलब ये देखो, ये सर्कल, ये सर्कल बनाना है, ये सर्कल बना दिया। आपसे पूछ रहा है कि इसकी अधिकतम त्रिज्या, पहली बात तो एक चीज का हमेशा ध्यान रखना आप, कि मैं जो बताऊं आपको, चाहे वर्ग हो चाहे आयत हो, यानी स्क्वायर हो चाहे रेक्टेंगल हो, उनके अंदर, उनके अंदर जब भी कोई आपको सर्कल वर्कल बना रहे हो तो उनकी जो डायमीटर होगा ना, मतलब जो भी उसकी भुजा होगी, जो भी इनकी साइड होगी, जो भी इनकी भुजा होगी, वो हमेशा वृत्त का व्यास होगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये वर्ग है, इस वर्ग की अधिकतम भुजा 14 है, तो इस सर्कल के लिए वो व्यास का काम करेगी, जो अपन पीछे भी करके आ रहे हैं, मतलब वो वृत्त का व्यास होगा, डायमीटर ऑफ सर्कल होगा, होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल। तो एक बात बताओ, अगर डायमीटर 14 है, व्यास 14, तो आर कितना है भाई? 14/2 ना, मतलब रेडियस 7 हो जाएगी, त्रिज्या अधिकतम 7 होगी। इसने यही कहा कि अधिकतम त्रिज्या का, अधिकतम त्रिज्या के वृत्त का क्षेत्रफल बताओ, अधिकतम त्रिज्या भाई 7 है, इससे ज्यादा हो ही नहीं सकती, क्योंकि लास्ट 14 साइड है, इसके बाहर थोड़ी निकालेगा सर्कल को, अंदर ही बनाना है, ठीक है। आर 7 आ गई। और अभी अपन पीछे पढ़ के आ रहे हैं वृत्त का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पाई और R into R, R square. 7 से 7 कट गया, 22 को 7 से गुणा करोगे तो एक सौ चौवन मीटर है क्या, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो 154 वर्ग सेमी या 154 सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। बहुत गजब का क्वेश्चन, ये भी आपका कंप्लीट। अगला क्या कहता है कि 3 मीटर भुजा वाले, तीन मीटर भुजा वाले वर्गाकार फर्श पर, इसका मतलब ये है भाई तीन मीटर का वर्ग, मतलब एक वर्ग है, ऐसा फर्श है, तीन मीटर का है, ये क्या है, तीन मीटर का, इसका मतलब चारों भुजाएं बराबर है। ऐसा हमारा कोई फर्श है, अपना फर्श नहीं होता कमरे का, वो फर्श है। आपको इसमें बीस बाय तीस की, लेकिन सेंटीमीटर है, आपको इस साइज के पत्थर लगाने हैं, ठीक है। लेकिन जैसे अपन बोलते हैं ब्लॉक लगा रहे हैं, ब्लॉक लगा रहे हैं, तो ब्लॉक लगा रहे हैं लेकिन वो सेंटीमीटर में है ब्लॉक बीस बाई तीस के। तो एक काम करना पड़ेगा, आप एक काम करो, इस मीटर को सेंटीमीटर में बदल लो। आपको पता है ये ले भाई हजार से गुणा कर दिया, क्योंकि एक किलो आ, एक सॉरी हजार से नहीं सौ से, एक मीटर ही तो है, तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, तो सौ से मल्टीप्लाई कर दो तो ये तीन सौ सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। इसका मतलब हमारी जो हर साइड है भुजा है वो तीन मीटर ना होके तीन सौ सेंटीमीटर हो गई। बात तो एक ही है, उससे क्या फर्क पड़ता है। तो सबसे पहले अपन ये जानना चाहेंगे कि जो हमारा रूम है उसका क्षेत्रफल कितना। तो हमें पता है कि रूम की भुजा अगर तीन सौ है तो भुजा का स्क्वायर कर देंगे, तो तीन का स्क्वायर नौ होता है, दो जीरो का स्क्वायर चार जीरो होता है, बस, ठीक है, नब्बे हजार हो गया। अब हम करेंगे पत्थर की साइज। पत्थर है बीस बाई तीस का, बीस बाई तीस का है ना पत्थर, तो बीस बाई तीस का मतलब है ये लंबाई इंटू चौड़ाई, ये आयताकार है, ये लंबाई बीस बाई तीस, इसको भी गुणा कर लेंगे आपस में बीस बाई तीस। गुणा करने की क्या जरूरत है, ऐसा ही रख लो, बात तो एक ही है ना, इससे ये खत्म, इससे ये खत्म, दो के पहाड़े तीन के पहाड़े से काट लो, तीन के पहाड़े से तीन तीन और दो जीरो लग गए, और दो के पहाड़े से कट जाएगा डेढ़ सौ, ठीक है। तो कितने पत्थर लगेंगे, एक सौ पचास पत्थर लगेंगे, सीधी सी बात है। मतलब कमरे के क्षेत्रफल में, कमरे के एरिया में अपन को इस भाटे का पत्थर का एरिया जोड़ दो तो नंबर ऑफ भाटा, नंबर ऑफ पत्थर आ जाएंगे। तो 150 स्टोन्स, ये आप ध्यान रखें, 150 पत्थर जो है आपका इसका आंसर हो जाएगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना, लेकिन डाउट हो नहीं सकता। अगला क्वेश्चन क्या है, ये सर्कल आ गया भाई, सर्कल, और सर्किल की पूरी बात है खैर अपन जान चुके वैसे तो, पाई स्क्वायर टू पाई वगैरह सब। इसने पूछा कि किसी वृत्त की त्रिज्या में, किसी वृत्त की त्रिज्या में 50% वृद्धि कर दी जाए। बहुत गजब का क्वेश्चन है। मैंने वापस आपके दिमाग में क्वेश्चन घूम गया होगा कि भाई किसी भी वृत्त के अंदर अपन वृत्त हो चाहे आयत हो चाहे वर्ग हो, मतलब स्क्वायर रेक्टेंगल सर्कल कुछ भी हो, ये वृद्धि वाला मामला जब भी आए ना तो ट्रिक याद करनी है, रामबाण ट्रिक, मजा आ जाएगा ट्रिक सुन के। A plus B plus A B बटा सौ, ठीक, कितना बड़ा क्वेश्चन है, सोचने में अगर सॉल्यूशन करेंगे तो बोर्ड भर जाएगा पूरा प्रॉपर तरीके से। ए की वैल्यू भी 50 और बी की वैल्यू भी 50, क्योंकि वृद्धि कर रहे हैं, वृद्धि करेंगे तो प्लस में लेंगे दोनों को, अगर कमी करते तो माइनस में लेते दोनों को।
ठीक है, प्लस ए बी, ये लो ए बी अपॉन हंड्रेड, बिल्कुल इस जीरो से ये जीरो, इस जीरो से ये जीरो, क्योंकि मल्टीप्लाई में पूरा पैकेज इकट्ठा ही है। पांच गुणा पांच पच्चीस, तो पच्चीस तो ये हो गए, सौ ये हो गए, तो आपके कितना हो गए एक सौ पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस परसेंट की वृद्धि होगी क्या? वन ट्वेंटी फाइव परसेंट की वृद्धि होगी। अगर किसी वृत्त की त्रिज्या में, मतलब अगर किसी सर्कल की रेडियस में, रेडियस में अगर अपन फिफ्टी परसेंट की बढ़ोतरी कर दें तो उसका जो एरिया होगा, जिसका फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर होता है, उसमें एक सौ पच्चीस परसेंट की वृद्धि होगी। एक सौ पच्चीस परसेंट आपका आंसर है। शानदार क्वेश्चन है कि नहीं है? इसलिए ध्यान रखें, ये बहुत गजब गजब के क्वेश्चन है। इनसे बाहर जाने का चांस, हालांकि लेवल और भी ये ज्यादा ये कम नहीं है, हाई लेवल है ये, लेकिन इतना तो कर लो, इतना तो कर लो, रिस्क नहीं लेंगे अपन। इनसे बाहर नहीं जाएगा, ढंग से अगर समझ भी लोगे तो वैल्यू ही चेंज होती है। और होता क्या है, वैसे तो क्वेश्चन हजारों बन जाएंगे टाइम पास करने के लिए, लेकिन जितना भी क्वेश्चन आप देखे होंगे हर क्वेश्चन में एक नया ट्विस्ट है, एक नया तरीका है। बड़ी मेहनत लगती है पूरी छांट छांट के बनाने में, ठीक है। मजा आ गया होगा आपको और सीखने का फायदा है, मौका है। अब एक लेते हैं अपन, ये बहुत गजब का क्वेश्चन है। मैं आपको एक बात फिर वापस पीछे लेके जाऊंगा, जो मैंने आपको एक बात लिखी है, ये यहीं पर एक बात और लिखो आप, गजब की बात है, बहुत गजब की बात है। मैंने कहा रेडियस सब कुछ सेट हो गया, एक बात और लिख लो, बहुत काम आएगी। जब भी आपसे कहे ना अर्धव्यास, एक वर्ड यूज करें अर्धव्यास, अर्धव्यास, अर्धव्यास का मतलब त्रिज्या ही होता है, ये ध्यान रखना आप। यानी इंग्लिश मीडियम वाले semi diameter, semi diameter, semi diameter का मतलब क्या होता है? रेडियस ही होता है। मतलब किसी भी व्यास का आधा, और व्यास के आधा तो मैंने लिख दिया ना, हमेशा रेडियस होती है। ये घुमाने वाले शब्द, लेकिन आप तो जहां पर अभी ये पूरा लिखा था ना शुरुआती, मैंने कहा दो तीन चार पेज खाली छोड़ दिया करो, बस वहीं पर इकट्ठे फॉर्मूले, जहां पर फॉर्मूले इकट्ठे लिखते हो वहां लिख लेना आप, या फिर नोट्स के बीच में भी लिख लिया करो, अपना काम करते जाओ, एक बीच में एक पेज पूरा छोड़ दो, जैसे ये पूरा पेज सर्कल के नाम का पूरा छोड़ दो ताकि आपको भी पता रहे, और भी कोई फॉर्मूले कोई खास बात सर्कल की या वृत्त की आएगी अपन जोड़ लेंगे, ठीक है ना। ये चीज ध्यान रखा करो। चलो फिर वापस अपने सोल्यूशन पर चलते हैं अपन। ये रहा अपना क्वेश्चन। अब यहां पर वो बात लिखी हुई है अर्धव्यास वाली, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया। एक पहिया है, पहिया का मतलब सर्किल, अरे भाई पहिया वृत्त तो होता है, तो पहिया का मतलब है सर्किल, ठीक, और सर्किल का आपको दे रखा है अर्धव्यास, इसका मतलब ये रेडियस है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या मामला है कि 44 किलोमीटर दूरी तय करनी है आपको, 44 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करनी है। तो भाई एक काम करो, ये अगर हमारी रेडियस, अगर हमारी त्रिज्या 14 सेंटीमीटर में है तो अपन को इसको भी सेंटीमीटर में बदलना पड़ेगा, सीधी सी बात ये। तो ध्यान रखें ये 44 किलोमीटर है, और वो सेंटीमीटर है। सबसे पहले अपन किलोमीटर से सीधा जंप नहीं कर सकते, पहले अपन जाएंगे मीटर के पास। ये लो भाई, हजार से गुणा कर दिया, मीटर के पास ले गए, और मीटर से जाएंगे सेंटीमीटर के पास। कौन बताएगा ऐसा खोल खोल के, मौका है सीख लो। इंटू सौ कर देंगे, क्योंकि एक किलो किलोमीटर में हजार मीटर होते हैं और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो पांच जीरो आपके लग जाने चाहिए, ठीक है। ये फॉर्मेट आप चाहो तो उतार सकते हो साइड में। ओके, अब मेरी बात समझो कि चवालीस हजार डिस्टेंस उसको कवर करनी है, और आ, सुनो हाँ, और वो इसका ये रेडियस है। इसका मतलब सुनना, एक पहिया है, पहिया यूं घूमता है, मतलब पहिया का सिर्फ बाउंड्री बाउंड्री घूमती है, और वो जब चक्कर काटेगा तो इसका मतलब वो क्या है, पहिए की परिधि, मतलब वृत्त की परिधि। इसका मतलब है टू पाई आर. अरे वृत्त की परिधि मतलब सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, वो टू पाई आर तो होती है। तो ध्यान रखें, टू पाई आर एक पहिए की परिधि है, एक बार चक्कर काटेगा उसे टू पाई आर बोलते हैं। पहिए का एक चक्कर है ये, ध्यान से समझें, पहिए का एक चक्कर, एक राउंड है पहिए का, व्हील का, टू पाई आर. टू गुणा बाईस बटे सात गुणा आर चौदह। ये पहिया एक चक्कर में इतनी डिस्टेंस कवर करता है, बस ये समझ लो आप। तो एक पहिया एक चक्कर में इतनी डिस्टेंस कवर करता है, तो बताओ चौवा इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख चौवालीस लाख में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा। तो सीधी सी बात है, मैं बताऊं कि अगर एक पेन पांच रुपए में आता है तो सौ रुपए में कितने पेन आ जाएंगे, पांच का भाग ही तो दो के सौ में। वैसे ही एक पहिया अगर इतना इतना एक चक्र में दूरी तय करता है तो इतने दूरी तय करने में कितना, तो सीधी सी बात है इसके अंदर इसका भाग दे दो, इसका इसमें भाग देना है। कट रहा हो तो थोड़ा सोल्व करके ले आओ, ये दो बार कट गया तो दो गुणा बाईस गुणा दो, चाहो तो काट लो एज इट इज ले आओ, चाहो तो मल्टीप्लाई करके ले आओ, मैं तो कहता हूँ एज इट इज ले आओ, बोले पीछे क्या बचा दो गुणा बाईस गुणा दो, ले आओ एज इट इज, मल्टीप्लाई क्यों करना है, यहाँ तो फाइनली काटेंगे बाईस दूना चवालीस, बाकी पूरे पांच जीरो के पांच जीरो, एक दो तीन चार पांच, फिर दो से कट गया ये लो, दो की टेबल से एक, बाकी पांच जीरो के पांच जीरो, ठीक है, फिर दो से काट दे पांच और बाकी एक दो तीन चार, तो कुल मिला के कितना पचास हजार चक्कर काटने पड़ेंगे, ये आपका आंसर है। है ना शानदार क्वेश्चन। मतलब आराम से आप हर चीज को समझो, मतलब पूरी चीज को मैं खोल खोल के आपको बता रहा हूं, किसी भी तरह का डाउट मेरे हिसाब से नहीं रहा होगा आपके, ठीक है। ये था, ज्यादा सेशन बड़ा ना करते हुए अपन अब चाहे तो एक क्वेश्चन और ले सकते हैं, वैसे तो खूब सारे क्वेश्चन है, अपन आ, कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक क्वेश्चन एक और, क्योंकि अपना फिक्स होना चाहिए मेरे हिसाब से कि अपन 35-40 मिनट के समथिंग अगर अपना मटेरियल बन जाए तो 40-45 मिनट का मटेरियल बहुत बढ़िया है, क्योंकि आपको पर डे कवर करना है इसको। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप सामने वाले हर कोई मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है, हो भी तो भी ध्यान दे लेना, यहाँ का मैटर कुछ और है, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो इस पार्ट को अपन यही खत्म करते हैं। एक पार्ट और जबरदस्त आने वाला है, डेली क्लास मिलेगी डेली। अब दिन में मैं सोच रहा हूं कि आपके लिए कुछ जीके की क्लास भी ले आऊं, जीके क्लास वगैरह जो है ना, राजस्थान जीके पर विशेष फोकस आपको करना, अपन को करना, आपको बताइए उसकी भी, और साइंस की भी कुछ क्लासेज मैं अब अपलोड करने वाला हूं। चिंता नहीं करें आप, पढ़ते जाएं बस। अभी तो फॉर्म वगैरह भरो आप और अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह पूरे तैयार कर लेना, और भी कोई हेल्प चाहिए तो आप कमेंट कर देना, अपन पशु परिचर के बारे में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट पार्ट में। ओके।